नमस्कार किसान भाइयों, कल हमने अपनी वीडियो में एक रिपोर्ट आपको दिखाई थी कि सरकार ने खाने के तेलों पर इंपोर्ट ड्यूटी कम की है और आने वाले दिनों में खाने के तेलों में गिरावट आएगी। लेकिन ऐसे में आप बहुत सारे किसान भाई थे जिन्होंने कमेंट ये किया कि आपको कुछ पता रहता नहीं है और आप सिर्फ वीडियो बना देते हैं। तो किसान भाइयों, आपको बता दें हम कमोडिटी मार्केट से जुड़े हैं, अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों की जानकारी हमें पूरी तरह से रहती है। हम आपको कोई वीडियो बिना आधार के नहीं दिखाते हैं। लेकिन जो लोग नहीं मान रहे थे उनके लिए आज मैं प्रूफ लेके आया हूं, आप अपनी आंखों से पढ़िए तब आपको विश्वास होगा। लेकिन उससे पहले आप सभी से गुजारिश है, यदि वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही किसान भाइयों तक ये वीडियो ज़रूर शेयर करना ताकि उनको भी सही और सटीक जानकारी मिल सके। दोस्तों, आप यहाँ पढ़ सकते हैं, सस्ता होगा खाने का तेल, सरकार ने सोयाबीन और सनफ्लावर ऑयल पर इंपोर्ट ड्यूटी घटाई है। जी हाँ, आपको बता दें इंपोर्ट ड्यूटी सरकार ने घटा दी है। अब आप पढ़िए पूरी रिपोर्ट। चुनावी साल में सरकार पूरी तरह से कोशिश कर रही है कि किसी भी तरह से खाद्य तेलों पर गिरावट बनी रहे। इसी कड़ी में सरकार ने बुधवार को रिफाइंड सोया और सूरजमुखी ऑयल पर इंपोर्ट ड्यूटी को घटा दिया है। जी हाँ, आपको बता दें पहले इंपोर्ट ड्यूटी जो है वो सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत थी, अब इसको घटाकर बारह दशमलव पाँच प्रतिशत कर दिया है। ऐसे में देखा जाए तो आने वाले दिनों में खाने के तेलों में गिरावट आएगी। वहीं आपको बता दें भारत मुख्य रूप से अर्जेंटीना, ब्राज़ील, यूक्रेन, रूस से सोयाबीन तेल और सूरजमुखी तेल का आयात करता है। इसीलिए सरकार ने इंपोर्ट ड्यूटी घटाई है ताकि तेल की जो कीमतें हैं वो नीचे ही रहें। वहीं आपको बता दें इसका असर किसान भाइयों के ऊपर पड़ने वाला है। जी हाँ, आपको अब सोयाबीन के दाम ज़्यादा नहीं मिलेंगे। सोयाबीन के जिस प्रकार से रेट चल रहे हैं उसी प्रकार से मंडी में चलेंगे और हो सकता है थोड़ी बहुत गिरावट आ जाए।